51 mm मोटर का डायल साइट से जानकारी। डायल साइट 51 mm मोटर के साथ दिया गया है, जिसकी मदद से मुनासिब रेंज हासिल किया जा सकता है। डायल साइट की मुख्य दो असेंबली है। डायल साइट 102 ब्रावो का इस्तेमाल H E mark two fire के लिए किया जाता है। रेडियो एक्टिव इसमें साइन पीले कलर का दर्शाया गया है। इसके दो असेंबली होते हैं, क्लैंप असेंबली और हाउसिंग असेंबली। इसका वेट 350 ग्राम मतलब 350 ग्राम। ट्रीटियम कैप्सूल पाँच आते हैं इसमें, स्पीड बबल में दो, रेंज ड्रम में तीन। इसका लाइफ 10 साल का होता है। टीएफजीटी मतलब ट्रिटियम फील्ड गैस ट्यूब होता है। क्लैंप असेंबली, क्लैंप असेंबली में सबसे पहले माउंटिंग ब्रैकेट। ये डायल साइट को मोटर पर माउंट करने के काम आता है। माउंटिंग ब्रैकेट में दो अर्ध सेमी सर्कुलर क्लैंप होते हैं। क्लैंप को कसने के लिए दो एलन हेड स्क्रू दिए गए हैं। रेंज ड्रम, रेंज ड्रम को स्थायी रूप से क्लैंप असेंबली में लगाया गया है। इसके ऊपर चार्ज वन और चार्ज टू का रेंज मार्क किया गया है। सेंट्रल स्पिंडल, ये क्लैंप असेंबली के बीचों बीच लगाया गया है। ये हाउसिंग असेंबली को सहारा देता है। स्पिंडल के ऊपर चूड़ियाँ हैं जिस पर विंग नट को टाइट किया जाता है। Housing assembly, TF source. TF source को ऐसे जगह पर फिट किया गया है जहां पर मोटर के फायर के दौरान असर कम से कम होता है। टीएफ सोर्स रात के समय रेंज स्केल और स्पीड बबल को इल्यूमिनेट करता है। रेंज ड्रम में तीन और स्पीड बबल के अंदर दो होता है। स्पीड बबल, स्पीड बबल को मध्य में करने से एंगल हासिल होता है। इंडेक्स, इंडेक्स के नीचे टीएफ सोर्स होता है। इसे घुमाकर रेंज हासिल किया जाता है। इंडेक्स के ऊपर एक कर्सर काले रंग की लाइन होती है जिसकी मदद से रेंज हासिल किया जाता है। प्लंजर, प्लंजर इंडेक्स को अपनी जगह लॉक करके रखता है ताकि फायरिंग के दौरान इंडेक्स हिल ना जाए। डायल साइड के ऊपर दो प्रकार के रेंज स्केल खुदे होते हैं। इससे चार्ज वन और चार्ज टू एमुनेशन फायर किया जाता है। बाएं तरफ का रेंज स्केल चार्ज वन के लिए और दाएं तरफ का range scale charge two ammunition के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मोटर को दो एंगल से फायर किया जाता है। पहला लो एंगल, जीरो से 45 डिग्री के एंगल को लो एंगल कहते हैं। इस एंगल पर फायर करने से बॉम्ब के उड़ान का समय और हवा का असर कम होता है। दूसरा हाई एंगल, 45 से 80 डिग्री के एंगल को हाई एंगल कहते हैं।
आमतौर पर हाई एंगल से क्रेस्ट लाइन के आगे टारगेट को क्लियर किया जाता है। रेंज लगाने के लिए विंग नट को ढीला करें, हाउसिंग असेंबली को घुमाकर ज़रूरत शुदा रेंज लगाएं, विंग नट को टाइट करें। तो चलिए डायल साइट के अंदर के टीएफ सोर्स के टूटने पर कार्रवाई की, की क्या किया जाता है उसके बारे में जानते हैं। तो डायल साइट के अंदर के टीएफ सोर्स के टूटने पर कार्रवाई, जिस जगह पर टूटा है उस जगह के 10 मीटर की दूरी पर 30 मिनट तक ना जाएं, हवा के विपरीत पोजीशन ले लें। टूटे हुए ग्लास कैप्सूल को पॉलीथीन बैग में चिमटे की मदद से बंद करें। पॉलीथीन बैग को दो फीट गड्ढे में दबा दें। जिस आदमी से टूटा हो उसके शरीर के खुले हिस्से को साबुन पानी से अच्छी तरह से धुलाई कर दें। जो आदमी उसके नज़दीक हो उसका यूरिन टेस्ट करवाएं। जो आदमी उससे प्रभावित हुआ हो उसे 10 दिन तक पानी और जूस ज़्यादा दें। वर्कशॉप को खबर करें, वो उसे बार्क यानी Bhabha atomic research centre B A R C Trombay Bombay को भेज देते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।